तेज़ी से बढ़ रही बर्ड फ्लू महामारी। अमेरिका में डेयरी के जानवर निकल रहे संक्रमित, अगर ये मनुष्य तक फैली तो? न्यूयॉर्क टाइम्स के अनुसार H5N1 avian flu विभिन्न प्रजातियों में अपना रूप बदलकर देश के मवेशियों के बीच नियंत्रण से बाहर हो रहा है। अकेले कैलिफ़ोर्निया में लगभग एक तिहाई डेयरी झुंडों को संक्रमित कर रहा है। फार्म वर्कर्स अब तक त्रासदी से बचे हुए हैं क्योंकि वायरस ने अभी तक मनुष्यों के बीच फैलने के लिए अनुवांशिक क्रियाओं को नहीं तोड़ा है। हमने कोरोना वायरस का सबसे खतरनाक रूप देखा है। जब दुनिया के कोने कोने में इस आपदा के कारण लोग मर रहे थे, हम ऐसी महामारी के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। वहीं कोविड के आने के लगभग पाँच साल बाद हमारे बीच अब एक और वैश्विक महामारी सामने खड़ी है, जिसका नाम बर्ड फ्लू है। एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि बर्ड फ्लू महामारी इतिहास की सबसे प्रत्याशित आपदाओं में से एक होगी। डेयरी झुंडों को संक्रमित कर रहा बर्ड फ्लू। न्यूयॉर्क टाइम्स के अनुसार H5N1 avian flu विभिन्न प्रजातियों में अपना रूप बदलकर देश के मवेशियों के बीच नियंत्रण से बाहर हो रहा है। अकेले कैलिफ़ोर्निया में लगभग एक तिहाई डेयरी झुंडों को संक्रमित कर रहा है। फार्म वर्कर्स अब तक त्रासदी से बचे हुए हैं क्योंकि वायरस ने अभी तक मनुष्यों के बीच फैलने के लिए आनुवंशिक क्रियाओं को नहीं तोड़ा है। लेकिन मौसमी फ्लू उस परिणाम की संभावनाओं को काफ़ी हद तक बढ़ा देगा। क्योंकि ठंडा मौसम हम सभी को अपने घरों और कार्यस्थलों के अंदर रहने के लिए मजबूर कर रहा है और अगर ये बीमारी फैली तो देश किसी भी तरह से तैयार नहीं है। ये सब काफ़ी बुरा होगा, लेकिन हम इन खतरों का सामना कर रहे हैं और ये सब बाइडन प्रशासन की विफलता से गंभीर रूप से प्रभावित है। कोई इससे इनकार भी कह सकता है इस बीमारी के लिए पर्याप्त रूप से हम तैयार नहीं हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका ने एमपॉक्स के असाधारण रूप से पहला ज्ञात मामला दर्ज किया है। महामारी की रोकथाम में बाइडन प्रशासन ने नहीं किया काम। महामारी की रोकथाम के मामले में बाइडन प्रशासन ने कम काम किया है, निसंदेह। उसकी जगह इससे भी बदतर कुछ होने वाला है। देश की विशाल सार्वजनिक स्वास्थ्य एजेंसी का नेतृत्व करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप द्वारा चुने गए रॉबर्ट एफ कैनेडी जूनियर पहले ही कह चुके हैं कि अगर हमें एक और महामारी का सामना करना पड़ा तो वो अनुसंधान या वैक्सीन वितरण को प्राथमिकता नहीं देंगे। कैनेडी शायद कच्चे दूध की वकालत करके इसके आगमन में तेज़ी ला रहे हैं, जिसमें H5N1 virus का उच्च स्तर हो सकता है और इसे इसके संचरण के लिए एक संभावित वाहक माना जाता है। हम ठीक हो सकते हैं। तमाम अवसरों के बावजूद वायरस हमेशा नई प्रजातियों के अनुकूल ढलने में सफल नहीं होते हैं। लेकिन अगर जल्द ही बर्ड फ्लू महामारी फैलती है तो ये इतिहास की सबसे संभावित आपदाओं में से एक होगी।